नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपके साथ आशीर्वाद। स्वागत करता हूँ Dikshant IAS के यूट्यूब पोर्टल पर, जहाँ हम चर्चा करेंगे आज का टॉपिक आशीर्वाद 360 में। आज का टॉपिक है दोस्तों स्पीसीज Recovery Programme या प्रजातियों का रिकवरी कार्यक्रम। जी हाँ, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, पीटी के लिहाज से बहुत काम का टॉपिक है दोस्तों। आ, चर्चा को फटाफट शुरू करेंगे और छोटा छोटा सेशन होगा आपका। आ, <clears throat> बात करेंगे क्या है आज के सेशन में दोस्तों, सीधे हम टॉपिक पे आते हैं। आज प्रजातियों के संरक्षण की बात हो रही है हमारे साथ, यहाँ पर बात करेंगे प्रजातियों के संरक्षण को लेकर। ओके, खबर क्या है दोस्तों? खबर ये है हमारे पास कि भारत सरकार के एक डिपार्टमेंट है, इसका नाम है राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड। उसने एक नई प्रजाति, या हम लोग जिसको बहुत ज्यादा नहीं जानते हैं, श्यागोश प्रजाति कहते हैं उसे हम लोग, श्यागोश को शामिल किया है स्पेस, माफी कीजिए, स्पीसीज रिकवरी कार्यक्रम में, यानी कि एसआरपी में। क्या है स्पीसीज Recovery Programme, बात करेंगे डिटेल में आपके साथ। टॉपिक चर्चा शुरू करें। पहली बात, वन्य जीवों को बचाना जरूरी है। वन्य जीव हमारी फूड चेन का, हमारी इकोलॉजी का, हमारे एनवायरनमेंट का पार्ट है, इन्हें बचाना जरूरी है और सरकार लगातार प्रयास करती है इन्हें बचाने का। वन्य जीवों का संकट क्या है, वन्य जीवों का संकट क्या बढ़ा, एक बड़ा संकट जो हमें समझ में आता है अपनी भाषा में, सीधे मैं उस पर आऊं आपके साथ। तो वन्य जीवों के समक्ष सबसे बड़ी समस्या जो हमें फील होती है यहाँ पर, वो है उनके प्राकृतिक आवासों का नष्ट होना, उनके हैबिटेट का नष्ट होना। उनके प्राकृतिक आवास नष्ट हो रहे हैं, चाहे वो जंगल हो, उनके, अ, जमीन छीनी जा रही है, उनके आवास नष्ट किए जा रहे हैं, उनके हैबिटेट नष्ट किए जा रहे हैं। तो एक बड़ी समस्या आवास को लेकर है। बाकी समस्याएँ और भी हैं, कभी और चर्चा, लेकिन अभी बात करते हैं हैबिटेट की। उनके आवास नष्ट हो रहे हैं, उन्हें बचाना जरूरी है। इसी कड़ी में भारत सरकार ने आज से कुछ साल पहले एक कार्यक्रम लॉन्च किया था। कार्यक्रम का नाम था आईडीडब्ल्यूएच। कार्यक्रम का नाम था दोस्तों आईडीडब्ल्यूएच। बात करते हैं इस कार्यक्रम के ऊपर आपके साथ, क्या है ये कार्यक्रम। आइए इस कार्यक्रम की बात करूँ दोस्तों यहाँ पर, तो भारत ने 2009 में, बात कर रहा हूं आपके साथ, 2009 में कार्यक्रम शुरू किया था। इस कार्यक्रम का नाम था आईडीडब्ल्यूएच, या हिंदी में कहा जाए तो वन्य जीवों के आवास विकास की एकीकृत योजना, आवास विकास, जी हैबिटेट डेवलपमेंट की। तो integrated development for wild life habitat, integrated development of wild life habitat या वन्य जीवों के आवास विकास की एकीकृत योजना कब लॉन्च की थी हमने? 2008 में इसको लॉन्च किया था। कोई समस्या नहीं है। इस कार्यक्रम के तीन पार्ट हैं, आईडीडब्ल्यूएच के तीन पार्ट हैं सर।
आराम सुनिएगा, वन्य जीवों के आवास को बचाने की जो स्कीम है उसके तीन पार्ट हैं। पहला पार्ट है सर जो संरक्षित क्षेत्र होते हैं, जैसे कि नेशनल पार्क होता है, जैसे कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होती है, टाइगर रिजर्व के अलावा जो अन्य इलाके होते हैं, उन्हें प्रोत्साहन देना, सहयोग देना, कुल मिलाकर नेशनल पार्क या इन जगहों पर वन्य जीवों के आवास को बचाना। अल्टीमेटली टाइगर रिजर्व छोड़ दीजिए तो टाइगर रिजर्व के अलावा जो इलाके हैं देश में वन्य जीवों के लिए उनको बचाना। टाइगर रिजर्व में ऑलरेडी काम चलता है, ऑलरेडी हमारे अलग प्रोग्राम चलता है टाइगर रिजर्व के लिए। टाइगर रिजर्व के अलावा जो जीव रहते हैं जहां भी, उन्हें बचाने का प्रयास करना, चाहे वो नेशनल पार्क के अंदर रहते हो या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर रहते हो, अभ्यारण्य में रहते हो, पार्क में रहते हो या कहीं और रहते हो, उन्हें बचाएंगे। हाँ, नेशनल टाइगर पार्क में रहते हैं उनको छोड़ देंगे, वो टाइगर पार्क की अलग स्कीम चलती है। पहली पार्ट, संरक्षित क्षेत्रों में रह रहे वन्य जीवों को बचाना, उन्हें प्रोत्साहन देना, सहयोग देना। दूसरा, ऐसे जीव जो वन्य नेशनल पार्क के बाहर रहते हैं, वन्य जीव हैं, हैं वाइल्ड लाइफ, लेकिन नेशनल पार्क के बाहर रहते हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बाहर रहते हैं, टाइगर रिजर्व के बाहर रहते हैं, इन्हें भी सुरक्षा प्रदान करना। जी हाँ, ऐसे जीव जो वन्य जीव सुरक्षित क्षेत्र के बाहर रहते हैं उन्हें भी सुरक्षा देना। तो outside national park, outside national park की बात करें, इनको बचाना। और तीसरा प्रोग्राम है दोस्तों, वो है आपका रिकवरी कार्यक्रम, यानी कि प्रजातियों के लिए रिकवरी कार्यक्रम, एसआरपी, स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम, प्रजातियों के लिए रिकवरी कार्यक्रम, ये तीसरा पार्ट है इसका। इसके अंदर सरकार ने उन प्रजातियों को शामिल किया है जो गंभीर रूप से संकटग्रस्त हैं, यानी बस खत्म होने के कगार पे आ गई हैं, थोड़ा ध्यान ना दिया तो खत्म भी हो जाएंगी वो, तो उनको बचाना, उनके आवास को बचाना, इसके तहत होता है एसआरपी के तहत। कुछ दिन पहले तक इसमें इक्कीस प्रजातियां शामिल थी। यूपीएससी के फेवरेट हैं दोस्तों, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे क्वेश्चन आते हैं। इक्कीस प्रजातियां थी, उनको बढ़ाकर कल बढ़ाकर बाईस कर दिया गया। जी हाँ, न्यूज ये आई है हमारे पास कि वहां पर अब बाईस हो गई हैं, बाईस प्रजातियां आ गई हैं, पहले इक्कीस थी अब तक इसमें। इस कार्यक्रम के तहत अब तक इक्कीस प्रजातियों को शामिल किया गया था, अब इसमें एक नई और आ गई है कल, अभी हो गई है बाईस। ठीक है सर, न्यूज हमारे पास यही है कि एसआरपी कार्यक्रम का विस्तार किया गया है और इसमें बाईस प्रजातियां शामिल हो चुकी हैं। ठीक है सर, अब आइए ये कार्यक्रम को थोड़ा बता दिए। कार्यक्रम चालू हुआ था आठ नौ में दोस्तों। फंडिंग होती है, सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, केंद्र प्रायोजित योजना है, लिखा भी होगा, केंद्र द्वारा वित्त पोषित है, प्रायोजित है, स्पॉन्सर्ड है। और जब भी हम स्पॉन्सर्ड स्कीम की बात करते हैं दोस्तों, जब भी हम बोलते हैं स्पॉन्सर्ड स्कीम्स का मायने क्या होते हैं, इसके मायने होते हैं, प्रायोजित स्कीम के मायने क्या होते हैं दोस्तों, स्पॉन्सर्ड स्कीम के मायने होते हैं कि कुछ केंद्र देगा इस स्कीम के लिए और कुछ राज्य देगा। और कितना हिस्सा है यहां पर केंद्र राज्य का, सिक्सटी फोर्टी का। जी हां, सामान्य राज्य है सिक्सटी फोर्टी, नॉर्थ ईस्ट के हैं तो कुछ हिस्सा राज्य को देना पड़ेगा, नॉर्थ ईस्ट के राज्यों को देना पड़ेगा। तो सामान्य राज्य है, नॉर्थ ईस्ट के अलावा जो राज्य है उनके लिए साठ चालीस का है। तो यहां पर लगभग केंद्र साठ रुपया देगा, चालीस राज्य देगा इस कार्यक्रम के लिए। ठीक है सर, तो केंद्र स्पॉन्सर्ड स्कीम हो गई। अब आइए जो आज का टॉपिक मेरा है वो है एसआरपी, यानी कि जो स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम चल रहा है उसकी बात करना आपके साथ। अब तक उसमें इक्कीस प्रजातियां आती थी सर, उसमें इक्कीस प्रजातियां शामिल थी अब तक इस कार्यक्रम में दोस्तों हमारे। ठीक है, आपकी स्क्रीन पर 21 के नाम दिख रहे हैं, क्लिक कर सकते हैं, शॉर्ट ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आराम से। 21 प्रजातियां, स्नो लेपर्ड, बस्टर्ड, डॉल्फिन, हंगुल, नीलगिरी ताहर, हिंदी में आपको दिख रहे हैं, इंग्लिश में नाम दिखाता हूं मैं आपको यहाँ पर। तो हिंदी में नाम दिख रहे हैं आपको 21 के 21 नाम ये, इनको याद कीजिएगा। यूपीएससी की बहुत क्वेश्चन आते हैं इससे, बात करेंगे आपसे हम दो मिनट में। तो 21 आप शॉर्ट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आराम से 21 का। ठीक है सर। इसके अलावा दोस्तों, इसके अलावा बात करें इक्कीस के नाम ये भी हैं यहाँ पर, ये आ, नाम है लोग सत्रह के, सत्रह नाम यहाँ पर है, चार दिखाता हूं मैं आपको, बाद में जोड़ा गया था चार को। तो पहले लॉन्च हुआ था कार्यक्रम सत्रह प्रजातियों के लिए, पहले लॉन्च हुआ कार्यक्रम सत्रह प्रजातियों के लिए दोस्तों ये, और बाद में इसको बढ़ाकर चार और जोड़ी गई इसमें। पहले सत्रह के लिए था, नौ स्तनधारी जीव, पांच पक्षी और तीन समुद्री जीव, सत्रह थे। बाद में 2018 में आकर हमने इसमें चार और जोड़े और फिर 2021 में आकर एक और जोड़ दिए, तो बाईस हो गए इसमें दोस्तों, बाईस जीव हो गए हैं। तो पहले सत्रह में नौ स्तनधारी जीव थे, हिम तेंदुआ था, हिरण था हमारा, नीलगिरी तहार, जंगली भैंस, हमारा मणिपुर का हिरण, मालाबार सीवेट, इंडियन गेंडा, एशियाई शेर, स्वयं डियर, या आप देखिए ना सबके नाम, गिद्ध, बस्टर्ड, बस्टार्ड, या फिर आपके पक्षियों के नाम थे कुछ, और फिर इसमें समुद्री जीवों के नाम भी थे। ठीक है सर, यहां तो कोई समस्या किसी को नहीं है। अब आइए पीटी पॉइंट बता दूं काम का क्या है दोस्तों। यूपीएससी बहुत सवाल पूछता है इसमें। पहले हम बात करेंगे जो नया जीव शामिल हुआ अठारह में और जो अभी आया पांचवा, उसकी बात कर लें, फिर हम बात करेंगे यूपीएससी क्वेश्चंस पे आपके साथ। तो सत्रह तो पुराने हो गए हैं, लेकिन निश्चित तौर पर इससे क्वेश्चन पूछता है यूपीएससी, दोहराए नहीं है। <clears throat> बाकी चार की बात मैं कर लूं, बाकी चार कौन कौन से दोस्तों, बाकी चार आपको देखना है, सत्रह के बाद चार, रेड पांडा जो भी अठारह में जोड़ा गया था, हम्बेक वेल अठारह में जोड़ी गई आपकी, स्नो लियोपर्ड तेंदुआ जो आप कहते हैं यहाँ पर, हिम तेंदुआ, हिम तेंदुआ नहीं सॉरी, ये आपकी जो तेंदुआ है जो क्लाउडेड तेंदुआ, इसकी बात, और ये तारपेन कछुआ जो नदी कछुआ है, बंगाल में मिलता है, नदी कछुआ, ये चारों जोड़े गए थे दो हज़ार अठारह में दोस्तों। इनके नाम पीछे देख ही लिया आपने, लिखे थे तो आपने हिंदी में देखा आपने अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस में इनके नाम थे, वो चारों जीव यही हैं, रेड पांडा से लेकर समुद्री कछुआ, वेल और ये क्लाउडेड तेंदुआ, चार थे सर यहाँ पर। ओके, अब जो जोड़ा गया दोस्तों वो याद कर लेते हैं, ये जोड़ा गया है बाईसवां जीव। जी हाँ, बाईसवां जीव ये क्या है सर, आइए दो मिनट बात करते हैं इसके बारे में। बाईसवां जीव है शिहागोश या कारकल, बात करें इसके बारे में, शिहागोश या कैरकल की बात कर लें दोस्तों आपके साथ। शिहागोश या कैरकल की बात करें दोस्तों, थोड़ा सुन लीजिए इसके बारे में, ये कहां मिलता है, सुनिएगा आराम से। इस जीव की बात करें सर, भारत में ये गुजरात में मिलता है सर जीव, बिल्ली प्रजाति का जीव है सर, कैट स्पीसीज का पार्ट है ये, ठीक है। भारत में ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड, समझिएगा, देखिए अंतर क्या है, ये जो सियाहगोश नाम का जीव है सर, ये बिल्ली जो है, ये भारत में बहुत कम पाई जाती है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, खत्म होने वाली है ऑलमोस्ट। लेकिन पूरी दुनिया में जाएँगे तो अफ्रीका में बहुत सारे मिलते हैं ये, अफ्रीका में बहुतायत में पाई जाती है और इतनी पाई जाती है कि अपनी भाषा में कहें तो लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में आती है। जी हाँ, लीस्ट कंसर्न यानी चिंता मुक्त है हम लोग इस पर, इतनी संख्या इसकी है अफ्रीका में। लेकिन भारत में लिहाज से एशियाटिक सियाहगोश की बात करें, एशियाटिक कारकास की बात करें तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। जी हाँ, भारत के लिए एंडेंजर्ड है, लेकिन आईयूसीएन कहता है बहुत है संख्या में। लेकिन भारत सरकार ने माना ये खत्म होने की कगार पर है, नष्ट होने की कगार पर है, इसका आवास बचाना जरूरी है। तो सरकार बचाएगी इसके आवास कहां पर? गुजरात में, राजस्थान में और कुछ मात्रा में एमपी में भी। जी हाँ, कुछ मात्रा में एमपी मिलते हैं ये। तो एमपी, गुजरात, राजस्थान में इनको देखा जाता है। ठीक है सर, यहां तक बात समझ में आ रही होगी। एक जीव है, बिल्ली प्रजाति का नाम देखा आपने उसका पीछे, उसको बचाने का प्रयास किया जा रहा है। यहां तो कोई समस्या नहीं है सियाहगोश। हालांकि आप देखेंगे तो एमपी का एक दिखा रहा हूं मैं आपको पोस्टर, ये एमपी सरकार का एक पोस्टर है जहां पर आ, पूछा गया है इस दोस्त को देखा है क्या। देखिए ये राजस्थान में मिलेगा आपको, गुजरात में और एमपी के जो सटे इलाके हैं राजस्थान गुजरात से, वहां मिल सकता है। तो जैसे कि अगर हम बात करें जिलों की तो ये मंदसौर, रतलाम, नीमच, शाजापुर, उज्जैन आदि में रह, मिलता है कभी कभी। तो एमपी में मिल जाएगा कुछ इलाके में आपको, बाकी गुजरात और राजस्थान में तो मिलता ही मिलता है। ठीक है सर, आमतौर पर रहता कहाँ है सर? घास मैदानों में, झाड़ियों में, पेड़े पेड़ वालों खुले क्षेत्रों में, पठारों में। तो ऑफकोर्स ग्रास लैंड में, स्क्रब्स में, झाड़ियों मिलेगा आपको मुख्यतः, ये झाड़ियों मिल जाएगा आराम से। तो सूखे झाड़ी वाले इलाके, पठारी पथरीला इलाका, घास भूमिया, वहां मिलेगा आपको ये। कोई दलदली इलाके में, कोई नदी के आसपास इलाकों में नहीं मिलेगा सियाहगोश या केराकल। ठीक है सर, कोई समस्या नहीं है इसके साथ। इसको शामिल किया गया है बाईसवीं प्रजाति के रूप में। ठीक है सर, कोई समस्या यहां तक तो हमारे पास नहीं है। अगला सवाल सर, कौन शामिल करता है इसे, कौन शामिल करता है? आइए दोस्तों वो जानते हैं आपके साथ। देखिए हमारे पास एक संस्था है दोस्तों, एक कानून है, कानून का नाम ले लें पहले आपके साथ, तो उस कानून का नाम ले लें वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972। हिंदी में कहते हैं इस कानून को हम लोग वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 का है सर। ठीक है, इसमें कोई समस्या हमको नहीं है सर। इस कानून का सेक्शन फाइव, इस कानून का सेक्शन फाइव कहता है कि वन्य जीवों के संरक्षण के लिए एक बोर्ड बनाया जाएगा जिसका नाम होगा नेशनल वाइल्ड लाइफ बोर्ड, राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड। ठीक है, इसका इसका सेक्शन पांच कहता है कि एक बोर्ड बनाएंगे, राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड, जिसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होंगे। राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड जिसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होंगे। याद रखिए वन्यजीव बोर्ड बहुत सारे काम करता है देश में और इंपॉर्टेंट काम करता है ये स्पीसीज Recovery Programme के तहत प्रजातियों की पहचान करता है। ऐसे राज्य में होते हैं, राज्य वन्यजीव बोर्ड भी होते हैं, स्टेट वाइल्ड लाइफ बोर्ड भी होते हैं, जिनके अध्यक्ष वहां के सीएम होते हैं। ठीक है, हम बात करें ये जो स्पीसीज Recovery Programme है इसकी पहचान कौन करता है, कौन से जीव इसमें आएंगे?
जो बाईसवां आया, कौन ने शामिल किया होगा? इस संस्था ने। तो अगर मैं कहूँ वन लाइन में न्यूज क्या है आज की, तो न्यूज ये दोस्तों ये है कि प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में चलने वाले राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड ने स्पीसीज रिकवरी कार्यक्रम यानी वन्यजीव या प्रजाति संरक्षण कार्यक्रम के तहत, प्रजाति रिकवरी कार्यक्रम के तहत बाईसवें जीव को शामिल किया है, जो कि गुजरात राजस्थान में पाया जाने वाला सियाहगोश है। वन लाइन, भारत में इसे क्रिटिकली एंडेंजर्ड का दर्जा दिया गया है। हालाँकि आईयूसीएन, अंतर्राष्ट्रीय संस्था आईयूसीएन इसे लीस्ट कंसर्न श्रेणी में शामिल करती है। ठीक है, यह जीव घास भरे मैदानों, सूखी झाड़ियों, पठारी क्षेत्रों में पाया जाता है, कभी-कभी मध्य प्रदेश में भी देखा जाता है। ठीक है सर, यहां तक बात समझ में आती है, यहां तक कोई मुश्किल नहीं है। ठीक है दोस्तों, थोड़ा आगे चलते हैं कहानी को, थोड़ा सा आगे चलते हैं आपको कहानी को। ये तो बात एक समझ बता दी आपको लोगों को कि क्या I W H क्या बताया मैंने आपको यहाँ पर, इसके तीन कंपोनेंट बात की आपके साथ, स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम की बात की मैंने आपके साथ, नेशनल वाइल्ड लाइफ बोर्ड की बात मैंने की आपके साथ, इसके अलावा 21 प्लस 1 की बात मैंने की आपके साथ, इसको आपने देख लिया यहाँ पर। ठीक है, चलिए एक बार रुकते हैं दोस्तों, फटाफट खत्म करेंगे इसको हम लोग कि इसके तहत कौन से कैसे क्वेश्चन आए, यूपीएससी ने क्वेश्चन कैसे पूछे दोस्तों, सुन लीजिए आराम से। यूपीएससी ने क्वेश्चन क्वेश्चन कैसे पूछे इसके ऊपर बात कर लेते हैं आपके साथ। क्वेश्चन कैसे पूछे यूपीएससी ने इसके ऊपर, मैं आपसे कहता हूं कि उनको 22 को आपने याद कर लिया दोस्तों, तो आपको लगेगा एग्जाम में जो वन्य जीव पे जो क्वेश्चन आते हैं, मैं हमेशा बोलता हूं इस बात को, आपने अगर इन 22 के बारे में डिटेल जानकारी प्राप्त कर ली तो आपके क्वेश्चन बहुत आसान होगा। मैं बताऊं क्या क्या पढ़ना है इन 22 के बारे में, जैसे कि क्या क्या टॉपिक कवर करना चाहिए। ये 22 प्रजातियां बहुत काम की हैं सर, इनके बारे में पहली बात तो इनका नाम, इनकी लोकेशन, ये कहां मिलते हैं भारत में, और लोकेशन के साथ साथ इनकी इनकी लोकेशन के साथ साथ इनके नेशनल पार्क, अगर कोई फेमस है इनके लिए तो नेशनल पार्क, कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, कोई ज्योग्राफिकल इलाका फेमस है, उसकी नॉलेज, इनकी इनके इनकी खान पान, इनकी लाइफ लाइफ स्टाइल कैसी, इनका जीवन शैली किस प्रकार की है, तो वो एक नॉलेज की दिन में सोते हैं, रात में जगते हैं, शिकार किस प्रकार करते हैं, किसका शिकार करते हैं, इनका प्रेगनेंसी टाइम क्या होता है, इनका जीवन किस प्रकार का होता है, तो आप थोड़ा आसान प्राप्त कर पाएंगे इनका लाइफ स्टाइल। ठीक है, इनको थ्रेट किस प्रकार के, खतरा क्यों है, क्यों नष्ट हो रहे हैं ये, आखिर इनकी आवाज क्यों खत्म हो रही है, इनका शिकार हो रहा है, इनको मारा जा रहा है, या इनके जंगल के पेड़ काटे जा रहे हैं, माइनिंग हो रही है, आखिर बीमारी से मर रहे हैं, क्या कारण है इनके, आखिर संकट क्यों है इनके ऊपर, इनके आवास नष्ट क्यों हो रहे हैं, ये जानिए थोड़ा सा इसके बारे में। बायोलॉजिकल आपने पढ़ लिया, बायोलॉजिकल पढ़िए इसके बारे में, लोकेशन पढ़िए इनकी, भारत में इनके लिए कौन सा कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, जैसे रेड पांडा के लिए कार्यक्रम चल रहा है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की सहायता से चल रहा है, आई यू सी एन की सहायता से चल रहा है, या कोई और संस्था मदद कर रही है, हिम तेंदुआ कार्यक्रम कहाँ चल रहा है, किस किस राज्य में चल रहा है, जी आई बी पक्षी जो हमारा है, तिलोर पक्षी या गोडावन पक्षी कहते हैं राजस्थान में, उसके लिए कौन सा कार्यक्रम चल रहा है, किस जिले में चल रहा है, कौन से नेशनल पार्क में चल रहा है, डिटेल नॉलेज। अगर आपने इन 22 के बारे में मानता हूं 5 से 6 फैक्ट हर किसी ने पढ़ लिए तो लगभग सौ सवा सौ फैक्ट होंगे पढ़ने के लिए मुश्किल से दोस्तों। और इन सवा सौ फैक्ट के बाद आप प्राप्त करेंगे एग्जाम में 3 से 4 सवाल बनते हैं तो कोई बुराई भी नहीं होगी। जी हाँ, मेरा दावा है 3 से 4 सवाल मिलेंगे आपको एग्जाम में। जैसे कि मैं दिखाता हूँ क्वेश्चन आपको, इनसे ही क्या आप जो कहते हैं एनवायरमेंट क्वेश्चन कहाँ से आते हैं, मुश्किलों में आते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से, जो यूपीएससी लगातार पूछता रहा है। मैं आपको अगर कुछ क्वेश्चन दिखाऊं यहाँ पर तो आप समझ पाएंगे। जैसे कि एक क्वेश्चन आया था 2020 में दोस्तों, 2020 में क्वेश्चन आया, आप देख रहे हैं यहाँ पर बारहसिंघा के बारे में, ठीक है। क्वेश्चन पूछा गया यूपीएससी द्वारा 2020 के बीटी में, स्वयं डियर बारहसिंघा। आप पाएंगे 21 में से एक थी ये, अब तो 22 कह लीजिए, उसमें से एक प्रजाति बारहसिंघा आपकी। पूछा गया आ, कौन सा फेमस है इसके नेशनल पार्क, कहां मिलेगा आपको ये, ठीक है सर, क्योंकि एमपी, असम, उत्तराखंड तीन चार जिलों में मिलता है, तीन चार राज्यों में मिलता है ये। तो ऐसे में ऑफकोर्स मुदुमलाई तमिलनाडु में नहीं मिलेगा, ताल छापर में नहीं मिलेगा। मानस एक कंफ्यूजन था और कान्हा में कंफ्यूजन था, ठीक है। तो ऑफकोर्स उन्होंने जब क्या कह दिया मालूम है, इसने क्या कह दिया, इसने जब बोल दिया कि हार्ड ग्राउंड, जब उसने शब्द लिख दिया हार्ड ग्राउंड ना, तो आपका काम आसान हो गया, क्योंकि मानस जो है एक दलदली या पानी से भरा हुआ ब्रह्मपुत्रा के आसपास के मानस नदी के आसपास का सॉफ्ट लैंड है, झाड़ियों से नहीं है, घास है वहां पर। तो जब उसने बोल दिया हार्ड लैंड, तो ऑफकोर्स फिर शुष्क इलाके में आना पड़ेगा, एमपी में आना पड़ेगा, कान्हा में आना पड़ेगा। तो उसने थोड़ा आसान कर दिया क्वेश्चन आपको देकर, वरना दोनों में कंफ्यूजन हो सकता था आपको किसमें मिलेगा। लेकिन अगर आसान है, हार्ड ग्राउंड दे दिया उसने, कठोर भूमि दे दी, तो ऑफकोर्स कहना था इसके बाद। चलिए ये क्वेश्चन देख रहे हैं मेरे संग आप लोग, या फिर आप देखिए क्वेश्चन लास्ट ईयर का दो हज़ार बीस का क्वेश्चन दोस्तों ये भी है कि इंडियन डेजर्ट नेशनल पार्क, तीन कथन दिए हैं, कौन कौन से फेमस कथन हैं। ये दो जिलों में फैला हुआ है, कौन सा, मरुभूमि नेशनल पार्क दो जिलों में फैला हुआ है, इसके बीच में कोई मानव बस्ती नहीं है, और ये प्राकृतिक आवास है जीआईबी पक्षी का, बुस्टार्ड का प्राकृतिक आवास है। बुस्टार्ड आपने देखा पीछे, ये भी स्पीसीज रिकवरी के तहत 2020 का एक सवाल है दोस्तों। अब समझिएगा सवाल को, आप जब पढ़ेंगे बुस्टार्ड के बारे में ना, तो आप पढ़ेंगे कि इनको संकट क्या है इनके आवास पर, इनके आवास का अतिक्रमण हो रहा है, वहां से पावर लाइन बिछाई जा रही है, वहां बस्तियां बनी हुई हैं। तो अपने आप में जब बस्तियां बनी हैं और आप लिखते हैं कि नो ह्यूमन हैबिटेट, तो अपने कथन गलत हो जाता है। जब गलत होगा तो ये भी गया, ये भी गया, ये भी गया, आंसर बचा केवल एक। इतना जानना है आपको उनके आवास का संकट का कारण क्या है। जीआईबी का आवास नष्ट क्यों हो रहा है, क्योंकि मानवीय बस्तियां हैं। और सवाल वो कह रहा है नो ह्यूमन हैबिटेट, मानवीय बस्तियां जनाब तो नष्ट हो रहे हैं इनके घर यहां पर, तो ठीक बात है। आइए कुछ क्वेश्चन और दिखाता हूं मैं आपको दोस्तों। यहां पर आसान सवाल है, बस अगर आपने बेसिक पढ़ रखा है। 2019 का सवाल देख रहे हैं दोस्तों, 2019 का सवाल क्या है, एशियाटिक लॉयन ये भी प्रजाति है उसमें, और आपके इंडियन राइनोसोरस ये भी प्रजाति है 21 के अंदर। आइए, केवल भारत में मिलते हैं एशियाई शेर, ठीक है, जानेंगे या जब पढ़ेंगे एशियाई शेर के बारे में पढ़ेंगे, भारत में मिलते नहीं, पहला ठीक है सर।
डबल हम्प्ड कैमल नहीं है इक्कीस में, ये डबल हम्प दोहरे कुबड़ वाला ऊँट नहीं है इक्कीस के अंदर, छोड़ दीजिए, नहीं मालूम मुझे। One horn rhinoceros naturally find in the only India only. जब पढ़ते हैं इंडिया ओनली, आप पढ़ेंगे गैंडे जो हैं भूटान में मिलते हैं, नेपाल में भी मिलते हैं, दलदली इलाकों में, नेपाल के तराई इलाकों में, तो केवल इंडिया में नहीं मिलते एक सिंगी गैंडे, नेपाल में, भूटान में भी मिलते हैं। जैसे आप ये जान जाएँगे तो आपका ये गलत हो जाएगा, इसके बारे में आप जानते नहीं है। तीसरा गलत मतलब ये भी गया और ये भी गया, ये हो नहीं सकता, तो आंसर क्या बचेगा, एक केवल। यानी जो कठिन सवाल आपको लग रहा है उसकी जानकारी भी आपको उन्हीं इक्कीस के अंदर छुपी हुई है दोस्तों, उन्हीं इक्कीस टॉपिक्स के अंदर। उनको ढंग से आप पढ़ के जाइएगा, क्वेश्चन बहुत आसान है बनाना उसके लिए। 2020 या 19 का एक बार दो उन्नीस का दिखा रहा हूँ क्वेश्चन मैं आपको दोस्तों, उन्नीस का क्वेश्चन दिखा रहा हूँ मैं आपको यहाँ पर। आइए और कुछ डिस्कवर करें आपके साथ। <clears throat> उन्नीस का एक क्वेश्चन दोस्तों ये भी है, उन्नीस का ही क्वेश्चन है, लास्ट ईयर क्वेश्चन दोस्तों आप स्क्रीन पे देख रहे हैं संगे। ये देखिए, ब्लू फिन महिषीर, मुझे नहीं मालूम सर, ये नहीं पढ़ा मैंने, किसमें नहीं आती, मैं नहीं जानता इसके बारे में, छोड़ दीजिए। रस्टी स्पॉटेड कैट्स, ये भी नहीं सुना मैंने कभी से, इक्कीस में नहीं आती है। ये मालूम है डॉल्फिन, डॉल्फिन उसमें से एक है। गंगा की डॉल्फिन हो, इरावती डॉल्फिन हो, इंडिया में तीन डॉल्फिन मिलती है, हम्बैक डॉल्फिन, इरावती डॉल्फिन और गंगा की डॉल्फिन, सुसु मछली कहते हैं इसे हम लोग। तीन मिलती हैं, पढ़ लिया अपन ढंग से उसके बारे में। अब आइए, क्या इरावती डॉल्फिन चंबल में मिलती है? आप जब पढ़ेंगे इरावती के बारे में पढ़ेंगे चिल्का लेक में मिलती है, चंबल में नहीं मिलती, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया, ठीक है। अब आइए ढूंढते हैं, दूसरा गलत तो मतलब ये भी गया, ये भी गया और ये भी गया, अपने आप आंसर बचता है वन। देखिए इंपॉर्टेंट बात है, मुझे कुछ नहीं पढ़ना, मुझे जो 22 दी हैं उनको ढंग से पढ़ना है, उनको ढंग से याद करना है, बाकी मेरा काम बहुत आसान है। उसके बाद उतनी ही ज्ञान चाहिए, बहुत सीमित ज्ञान, थोड़ा लॉजिक लगाना एग्जाम में जाके आपको, आपका क्वेश्चन आराम से हो जाएगा। उम्मीद कर रहा हूं दोस्तों यहां पर आपको समझ में आ रहा होगा क्वेश्चन कैसे डील करना है, आपको यहां पर कैसे डील करना है क्वेश्चंस को, समझ में आ रहा है ये बात, बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, बहुत काम की है चीजें। इक्कीस बाईस जो नाम दिखा रहा हूं मैं आपको यहां पर, ये आपको याद कर लेने हैं, इनके डीप में पढ़ना है आपको इनके बारे में, ठीक है। बता दिया आपको सारी बातें मैं तो पता कर दी हैं। और भी क्वेश्चन देखेंगे, ड्यूगोंग पे क्वेश्चन आया है, बुस्टार्ड पे क्वेश्चन आया है, समुद्री कछुए पे क्वेश्चन आया है, एशियाड लॉयन पे क्वेश्चन कई बार आ चुका है, हिम तेंदुए पर, बारासिंघे पर, सभी पे क्वेश्चन आ चुका है। तो प्लीज इन 22 को ढंग से पढ़ लीजिए। जंगली भैंसे पे तो यूपीएससी परेशान हो चुका है, इतना क्वेश्चन पूछ चुका है। जंगली भैंसों तो यूपीएससी ने कई कई बार पूछा है, मैं उसको बात छोड़ दीजिए। तो ऐसे क्वेश्चन पढ़ते रहिए, इनको आते रहेंगे आपके साथ बार बार ऐसे क्वेश्चन दोस्तों। तो उम्मीद कर रहा हूं मेरा टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा पूरा आज का ये, और निश्चित तौर पर आ, ये क्लियर होगा आपका स्पेसिफिक प्रोग्राम आज का। आज का थोड़ा छोटा लूंगा दोस्तों मैं, कल मुलाकात करेंगे जब भी मुलाकात होगी अगली क्लास में आपके साथ 360 में, तब बात करेंगे, कंटिन्यू करेंगे सेशन को दोस्तों। अभी आपसे चर्चा नहीं हो पा रही है, चैट बॉक्स में जो लोगों से बात नहीं हो पा रही है, लेकिन मैं निश्चित बात करूंगा अगले सप्ताह आपसे, अगले वीक बात करेंगे आपसे। दीजिए आगे अब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया, जय हिंद।